हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं पढ़ाऊँगा आपको Trigonometric Functions की एक्सरसाइज नंबर 3.2। सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें इंपॉर्टेंट फार्मूला जो हम इस एक्सरसाइज में यूज़ होने वाले हैं। तो इसमें ये क्वाड्रेंट्स यानी चतुर्थांश से रिलेटेड फार्मूला है, ठीक है। तो हमें ये सारे चतुर्थांश याद करने पड़ेंगे, वैसे सारे की याद करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें साइन और कॉस जो मेन है इनके याद कर लो आप, ठीक है, कि साइन के first, second, third and fourth चतुर्थांश में क्या होते हैं। चतुर्थांश इस तरीके से होता है, ये इसमें फर्स्ट वाला, ये सेकंड, ये थर्ड एंड ये फोर्थ, फोर्थ चतुर्थांश, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि साइन एक्स की फर्स्ट, फर्स्ट में प्लस है, सेकंड में प्लस है और बाकी दो में माइनस है। और कॉस एक्स की फर्स्ट और लास्ट में प्लस है, बाकी बीच सेकंड एंड थर्ड में माइनस होगी वैल्यू। इसके थ्रू हम साइन एंड कॉस की वैल्यू से हम टेन एक्स की निकाल सकते हैं, क्योंकि tan x is equal to क्या आता है, tan x is equal to होता है sine x upon cos x, ठीक है। इस तरीके से हम सबकी वैल्यू निकाल सकते हैं। जैसे sine x is equal to होता है one upon cos x, cosec x, cos x is equal to होता है one upon sec x and tan x is equal to होता है वन अपॉन कॉट एक्स। तो ये सारे हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। सेकेंड टेबल है इसमें इनकी वैल्यू की, डिग्री वैल्यू की। तो इसमें भी हमें ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से। तो इसमें खाली अगर आपको साइन की ही साइन की वैल्यू अगर पता हो, जैसे ये zero, one by two, thirty degree, thirty को हम ये लिख सकते हैं पाई बाई सिक्सटी, क्योंकि पाई की वैल्यू का मान होता है वन एटी डिग्री, और वन एटी डिग्री यानी एक सौ अस्सी को अगर हम छः से डिवाइड करेंगे तो छः तिया के अठारह, तो ये तीस डिग्री आ जाएगा। तो ये इस तरीके से हम लिख सकते हैं, ठीक है। अगर आपका कहीं पे ऐसी वैल्यू आता है तो इसका वैल्यू मतलब ये फोर्टी फाइव, जैसे फोर पाई बाई फोर है, इसका मान है फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव का जो आंसर होगा ये होगा वन बाई रूट टू। तो इस तरीके से ये पाई बाई टू तक है, ठीक है। इतना ही याद करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो कॉस की वैल्यू होती है वो इसके रिवर्स में होते हैं। जैसे देखो साइन ये ज़ीरो की वैल्यू का मान होता है, तो ये ज़ीरो, तो ये नाइन्टी की वैल्यू का मान होता है, ठीक है, रिवर्स में एकदम क्रॉस उल्टा, ठीक है। सेम ऐसे इसके पाई बाई टू, तो ये one by two, sorry pi by six की वैल्यू को जो मान होगा वो पाई बाई थ्री यानी सिक्सटी का मान होगा थर्टी के बराबर, one by two, one by under root two, one by under root two, ये बराबर होते हैं बीच वाला, और ये अंडर रूट थ्री ये इसका अपोजिट चला गया ये वाला, और ये वन तो ये वन। तो इस तरीके से हम इसको याद कर सकते हैं। बाकी टेन की वैल्यू के लिए क्या करना है, टेन की वैल्यू के लिए वही फॉर्मूला है, tan x is equal to sine x upon cos x, ठीक है। यहाँ साइन एक्स की वैल्यू रख दो, यहाँ कॉस एक्स की वैल्यू रख दो, तो ये आ जाएगी टेन एक्स की वैल्यू, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस टेबल को याद कर सकते हैं, मतलब सिंपल तरीके से, ज़्यादा इसको वो नहीं करना, लेंथ ही नहीं बनाना या ज़्यादा चीज़ें याद करने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं हम इसके फर्स्ट क्वेश्चन की। तो फर्स्ट क्वेश्चन में ये पूछ रहा, ये दिया है हमें cos x is equal to minus one by two, तो इसके एक्स के थर्ड क्वाड्रेंट से आएँगे, ठीक है, थर्ड चतुर्थांश है, तो इसके फाइंड करने हैं फाइव अदर फंक्शन, जो इसके फाइव अदर होंगे कॉस एक्स के, वो हमें फाइंड आउट करने हैं।
अभी देखो यहाँ पे ये इसको हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो ये हमने cos x is equal to minus one by two लिख लिया। तो हम इसमें फॉर्मूला यूज़ करेंगे sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है, ठीक है, ये हमें पता रहता है। तो कॉस एक्स की वैल्यू हमें दे रखी है, यानी कॉस थीटा की वैल्यू दे रखी, तो हमें साइन थीटा की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं। तो sine square theta is equal to हो जाएगा ये वन, ये cos square theta is equal के उस साइड चला गया तो ये हो गया माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये हो गया साइन थीटा बराबर, साइन थीटा ये स्क्वायर क्या चला गया, ये रूट लग गया इसमें, ठीक है, ये रूट आ गया। तो ये हो गया one minus cos square theta. अभी हम यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू, कॉस थीटा ये है हमारा कॉस थीटा की value minus one by two, तो हमने यहाँ पे रख दी माइनस, ये हो गया माइनस वन बाई टू और इसका स्क्वायर है, तो स्क्वायर से क्या होता है, ये माइनस क्या होता है, प्लस में होता है, वो इस तरीके से होता है minus one by two into minus one by two, तो ये माइनस से माइनस कैंसिल हो जाता है, ठीक है, तो इस तरीके से स्क्वायर से माइनस हट जाता है। अब इसके बाद हो गया ये one minus one by four root में, तो ये इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे फोर इंटू वन, चार, चार एकम चार और प्लस माइनस वन, तो चार में से एक गया, ये आ गया under root three by four plus minus में, ठीक है, तो प्लस माइनस में। अब देखना ये थर्ड क्वाड्रेंट्स पूछ रहा, थर्ड क्वाड्रेंट यानी तीसरे चतुर्थांश में, तो तीसरे इसको देखना है कि तीसरे चतुर्थांश में साइन एक्स की वैल्यू क्या होती है, तो तीसरे चतुर्थांश में साइन एक्स की वैल्यू होती है माइनस में, तो यहाँ पे माइनस आएगा, minus under root three by two. बस इसमें सिर्फ साइन और कॉस के ही जो क्वाड्रेंट्स हैं चतुर्थांश, उनकी ही वैल्यू देखनी है, ठीक है। उसके बाद हम इसकी टेन एक्स से टेन एक्स की निकाल देंगे, तो टेन एक्स में हम क्या लिखते हैं, tan x is equal to होता है sine x by cos x. यहाँ पे साइन एक्स की वैल्यू रख दो, यहाँ पे कॉस एक्स की रख दो, ये माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, ये टू से टू कैंसिल हो गया क्योंकि ये दोनों बट्टे में अपॉन में, तो यहाँ बच गया खाली अंडर रूट थ्री, तो ये अंडर रूट थ्री आंसर आ गया। सेम ऐसे साइन के बाद टेन एक्स के बाद हम कॉट एक्स की निकाल सकते हैं, तो कॉट एक्स में क्या करेंगे, cot x is equal to होता है वन बाई टेन एक्स, तो वन बाई टेन एक्स यहाँ पे टेन एक्स की वैल्यू रख दी जो हमने अभी निकाली है अंडर रूट थ्री, तो ये अंडर रूट थ्री ये आ गया cot x is equal to one by under root three. इसके बाद यहाँ पे कॉसिक एक्स, तो cosec x is equal to होता है वन अपॉन साइन एक्स, तो यहाँ पे साइन एक्स की वैल्यू रख दी minus under root three by two, तो ये वैल्यू आ गई, ये टू क्या हो गया, ये ऊपर चला जाता है, ठीक है, तो ये हो गया minus two by under root three. Then इसके बाद है यहाँ पे पांचवी जो फिफ्थ वैल्यू पूछ रहा था, तो ये फाइंड करनी थी, तो इसमें फिफ्थ है सेक एक्स, तो sec x is equal to होता है वन अपॉन कॉस एक्स, तो ये रख दिया हमने minus one by two cos x की वैल्यू, और ये टू चला गया ऊपर, तो ये माइनस के साथ, ये देखो माइनस है तो ये माइनस के साथ आ गया, इसका आंसर माइनस टू। अब करते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव को, ठीक है, बाकी क्योंकि क्वेश्चन सेम ही है तो आप कर सकते हो। अब देखो क्वेश्चन नंबर फाइव को किस तरीके से करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव दिया है tan x is equal to minus five by twelve, तो एक्स के सेकेंड क्वाड्रेंट्स फाइंड आउट करने में फाइव अदर फंक्शंस, तो ये बाकी सेकंड चतुर्थांश दे रखा है इसका, बाकी के पांच और हमें निकालने हैं। तो फॉर्मूला होता है sec square x minus tan square x is equal to one.
ठीक है? तो सेक स्क्वायर एक्स बराबर क्या हो जाएगा? ये माइनस टेन स्क्वायर एक्स इधर चला जाएगा इस साइड में। तो ये हो गया one plus tan square x. और अब हम sec x is equal to लिख सकते हैं, ये स्क्वायर चला गया, इसको रूट कर दिया इसने। स्क्वायर से ये रूट लग जाता है तो ये हो गया root one plus tan square x. बाकी हमें टेन एक्स की वैल्यू दे रखी है, ये हमारी टेन एक्स की वैल्यू है, माइनस फाइव बाई ट्वेल्व। तो इसको हमने यहाँ पे रख देना है, ठीक है? तो यहाँ पे रख दी तो ये हो गया वन प्लस अंडर ब्रैकेट में माइनस फाइव बाई ट्वेल्व का स्क्वायर। अब इस स्क्वायर से क्या हो जाएगा, ये माइनस हट जाएगा, क्योंकि ये माइनस माइनस क्या होता है गुणा करने पे, ये माइनस हट जाता है, माइनस माइनस प्लस हो जाता है, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, ये minus five by twelve into minus five by twelve होता है। ये टू का मतलब टू टाइम मल्टीप्लाई, तो ये माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो जाता है। अब ये आ गया हमारा यहाँ पे वन प्लस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो गया, पच्चीस, और ट्वेल्व का स्क्वायर हो गया वन फोर्टी फोर। अब वन फोर्टी फोर को हम वन के साथ ऐड करेंगे तो एक सौ चवालीस प्लस पच्चीस हो जाएगा एक सौ उनहत्तर, वन सिक्सटी नाइन, और by one by forty four. तो ये रूट में, अब रूट हटाने के लिए हम इसका स्क्वायर करेंगे तो थर्टीन का स्क्वायर होता है ये, ठीक है। थर्टीन इंटू थर्टीन कितना होता है one sixty nine, and twelve into twelve का स्क्वायर क्या होता है वन फोर्टी फोर। तो ये आ गया थर्टीन बाई ट्वेल्व। अब देखो यहाँ पे प्लस माइनस है, इसके लिए फिर हमें अभी क्वाड्रेंट्स वाली वो चतुर्थांश वाले टेबल में जाना पड़ेगा और देखना है ये हमारे सेकंड क्वाड्रेंट्स में। तो सेकंड क्वाड्रेंट्स में सेक की वैल्यू क्या होती है, यहाँ पे माइनस होती है, तो हमने यहाँ पे माइनस लेना है, ठीक है। तो ये आ गया माइनस थर्टीन बाई ट्वेल्व। अब हमें फाइंड आउट करना है इसके बाद कोस एक्स की वैल्यू। तो cos x is equal to one by sec x, ये हमने सेक एक्स की वैल्यू रख दी माइनस थर्टीन बाई ट्वेल्व, और ये हो गया इसको ट्वेल्व चला गया ऊपर, तो ये माइनस ट्वेल्व बाई थर्टीन आ गया। सेम यहाँ पे कॉट एक्स के निकाल सकते हैं, cot x is equal to one by tan x, और ये टेन एक्स की वैल्यू रख दी और ये ट्वेल्व चला गया ऊपर, तो ये आ गया माइनस ट्वेल्व बाई फाइव। अब हम यहाँ पे साइन एक्स की वैल्यू निकालेंगे। तो साइन एक्स की वैल्यू निकालने के लिए या तो हम इस तरीके से कर सकते हैं, tan x is equal to sine x by cos x, और ये कॉस एक्स इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा sine x, sine x is equal to, ये आ गया sine x is equal to tan x into cos x. अब हमें टेन एक्स की वैल्यू पता है और कॉस एक्स की पता है, तो हम यहाँ पे रख देंगे टेन एक्स की value minus five by twelve and into minus twelve by thirteen. तो ये माइनस माइनस हो गया प्लस, ठीक है, और इस ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल हो गया, तो साइन एक्स की वैल्यू आ जाएगी फाइव बाई थ्री, ठीक है, ये प्लस में आ गया फाइव बाई थ्री, तो ये इसका आएगी साइन एक्स की वैल्यू। अब निकालते हैं हम इससे कॉस एक्स की वैल्यू। तो cos x is equal to होता है वन अपॉन साइन एक्स, तो यहाँ पे हमने साइन एक्स की वैल्यू रखी और ये थर्टीन चला गया ऊपर, तो ये आ गया थर्टीन बाई फाइव। एक और तरीका है इसको सॉल्व आउट करने का, सॉर्ट आउट करने का इस क्वेश्चन को। तो देखो इस तरीके से हमें एक ट्रायंगल बना दिया, इसको बोलते हैं बेस यानी आधार, और इसको बोलते हैं परपेंडिकुलर, ठीक है, या वर्टिकल, इसको बोलते हैं लंब। तो हमें पता है टेन एक्स, ये हमें टेन एक्स की वैल्यू दे रखी है minus five by twelve. Tan x is equal to क्या होता है, लंब बटे आधार तो ये पाँच और ये बारह हो गया, ठीक है। अब हमें इसका ये हाइपोटेनिस निकालना है, इसका डायगनल। तो डायगनल निकालने के लिए जो फॉर्मूला होता है वो पाइथागोरस प्रमेय से होता है, जो कि इस तरीके से के स्क्वायर यानी कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्ग के बराबर होता है। तो ये फाइव का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर इज को पाँच बजे पच्चीस, एक सौ चौवालीस और one sixty nine is equal to thirteen. तो ये हमारे डायगनल आ गया है, ठीक है। ये जो हाइपोटेनिस आ गया, ये आ गया थर्टीन। तो इससे हम साइन एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो sine x is equal to क्या होता है, ये होता है लंबटे आधा, लंबटे ये लंब ये कर्ण, एल बाई के। तो ये एल बाई के से हम क्या निकाल सकते हैं, साइन एक्स की वैल्यू सीधे डायरेक्ट यहाँ पे। तो साइन एक्स की वैल्यू आ जाएगी सीधे डायरेक्टली क्या, ये हो गया पाँच, पाँच बट्टे तेरह डायरेक्ट, ठीक है। ये पाँच है और ये तेरह है, ठीक है। इसके लिए फॉर्मूला इस तरीके से है, अगर आपको नहीं पता, ये लाल बट्टे कक्का एक शॉर्ट ट्रिक्स है। इसमें साइन एक्स की वैल्यू होती है एल बाई के यानी लंब बटे कर्ण, कॉस एक्स के लिए होती है आधार बटे कर्ण, और टेन के लिए होती है लंब बटे आधार। तो इस ट्रिक का यूज़ करके भी आप इन सारे जो इसके क्वाड्रेंट्स हैं, चतुर्थांश हैं, इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, ठीक है ना। बाकी यहाँ पे ये गिवन ही था हमें कि tan x is equal to minus five by twelve, तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं इसके क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हमें दे रखा है गिवन, ये गिवन है हमें sine seven hundred sixty five degree, ये इसका एंगल दे रखा। तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, sine is equal to sine bracket में four pi plus forty five, ठीक है। क्योंकि फोर पाई को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, क्योंकि pi is equal to one eighty degree होता है, और वन एट्टी डिग्री को अगर हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे तो ये आ जाएगा सात सौ बीस डिग्री, ठीक है। तो 720 में अगर हम 45 को ऐड करेंगे, ये 45 को, तो ये हमारा सेम इतना ही आ जाएगा। तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। तो आप कोशिश करना इसको पाई की वैल्यू पाई की फॉर्म में लिखना इसे इस तरीके से, और इसमें मल्टीप्लाई करना जैसे मैंने किया, ठीक है। इसके बाद साइन, ये हो गया साइन इंटू थीटा, तो साइन इंटू ये ब्रैकेट में इसको लिख सकते हैं डायरेक्ट साइन थीटा, इस तरीके से लिखते हैं इसको, ठीक है। तो साइन 45 की वैल्यू क्या होती है, वन बाई रूट टू, तो ये इसका आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से सॉर्ट आउट करने, ठीक है। इसके बाद इसमें सेकंड क्वेश्चन दे रखा, जो कि मेरे हिसाब से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आता भी है क्वेश्चन। तो ये सेवन क्वेश्चन नंबर सेवन है, कॉसिक ब्रैकेट में minus one thousand four hundred ten degree, ठीक है। अब फॉर्मूला क्या होता है, cosec minus theta is equal to होता है minus cos theta, cosec theta. तो ये माइनस है जो, ये माइनस ये बाहर आ जाता है, तो ये हमारा हो गया माइनस कॉसिक थीटा, थीटा की वैल्यू जो है वो का उसी का वही हो गया।
चौदह सौ दस डिग्री हो गया। अब हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, माइनस कॉसिक और ये इंटू फोर, या तो इसे फोर इंटू टू पाई थोड़ा इजी करने के लिए, क्योंकि two pi value is equal to क्या होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री, ठीक है। और थ्री सिक्सटी के साथ अगर हम फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा चौदह सौ चालीस। या पर हम यहाँ पे पाई लिख सकते हैं और इसे आठ बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये आठ गुणे अठारह एक सौ अस्सी, तो ये फिर भी चौदह सौ चालीस ही आएगा। तो चौदह सौ चालीस में से हम क्या करेंगे, थर्टी माइनस करेंगे, ठीक है, चौदह सौ चालीस, ठीक है। ये चौदह सौ चालीस में से अगर हम इस तरीके से चौदह सौ चालीस में से अगर हम तीस को घटाएंगे तो हमारे पास आंसर बचेगा चौदह सौ दस, तो जो कि यहाँ पे है चौदह सौ दस, ठीक है। तो चेंजेस कुछ नहीं आने वाला, तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। अब बच गया, अगर हम इसको नेक्स्ट टर्म में लिखें तो इसकी नेक्स्ट टर्म में हम लिख सकते हैं इसको माइनस कॉसिक और ये माइनस थर्टी डिग्री, खाली इस वाले टर्म को ही लेना है हमने उसके बाद, ठीक है। तो ये ये ऑलरेडी माइनस है और इसके बाहर भी माइनस है। अभी मैंने आपको बताया था कि कॉसिक थीटा जो माइनस थीटा बराबर होता है, तो बराबर क्या होता है, माइनस इस तरीके से cosec minus theta equal to minus cosec theta, ठीक है। इस तरीके से ये फॉर्मूला होता है। तो इसका माइनस फिर बाहर आ गया और यहाँ माइनस पहले से, तो ये माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। तो हम इस, इसे लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, कॉसिक थर्टी डिग्री, और ये कॉसिक थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है टू, तो ये आ गया इसका आंसर। तो इसके लिए वैल्यू ये मैंने टेबल बनाई है, आप इससे सारे के सारे जितने भी हैं इसमें बाकी जो क्वेश्चन उसको इस फॉर्मूले से सॉर्ट आउट कर सकते हैं। अगर आप पे माइनस वाला आता है, देखो माइनस साइन थीटा के लिए होता है माइनस साइन थीटा, अगर आपका साइन माइनस थीटा की इस तरीके से तो इसे लिख सकते हैं minus sine theta, cosec minus theta को आप लिख सकते हैं cos theta, tan minus theta को आप लिख सकते हैं minus tan theta, sec minus theta को आप लिख सकते हैं sec theta, cosec minus theta जो अभी हमने यूज़ किया उसको लिख सकते हैं minus cosec theta, and cot minus theta को आप लिख सकते हैं माइनस कॉट थीटा। अब मेरे हिसाब से इसमें एक लास्ट क्वेश्चन बचा है जो कि इम्पोर्टेंट है, वो है minus sine minus eleven by pi by three. इस क्वेश्चन को किस तरीके से, इस तरीके के जो क्वेश्चन है उनको कैसे सॉर्ट आउट करते हैं, सॉल्व कैसे करते हैं। तो इसको हम यहाँ पे वही मैंने आपको भी फॉर्मूला बताया था, साइन माइनस थीटा, ये माइनस है ये थीटा है, ये थीटा की वैल्यू दे रखी है हमें। तो साइन माइनस थीटा बराबर क्या होता है, माइनस साइन थीटा, तो इसको हमने ये लिख लिया माइनस साइन थीटा, ये हमारी थीटा की वैल्यू है। अब ये है हमारा थीटा, इसको अगर हम तीन से डिवाइड करेंगे, ठीक है, अगर हम इसको तीन से इस तरीके से डिवाइड करेंगे इलेवन पाई बाई थ्री, ठीक है, तो ये हो गया हमारा तीन तीन तिया के नौ, ठीक है, थ्री पाई प्लस तीन पाई के नौ, ये टू पाई बाई थ्री बच रहा, तो ये हमारा आगे चला जाएगा ज़्यादा, जो कि हमें वैल्यू पता नहीं होगी। तो हम इसको क्या करेंगे, इसको लिख सकते हैं इलेवन पाई को अगर हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये होगा तीन चक्कू बारह, फोर पाई, और ये है ग्यारह, तो इसमें क्या करेंगे माइनस पाई बाई थ्री, इस तरीके से हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके से इसे लिख देंगे, इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, यानी इस तरीके से हम इसे लिख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे वही किया है, इसको लिख दिया हमने direct four pi minus pi by three, क्योंकि अगर हम इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तीन चक्कू बारह और बारह में से एक पाई गया तो ग्यारह पाई बाई थ्री वही आ जाएगा। अब यहाँ पे ये बच गया हमारा फिर से माइनस में, ठीक है, माइनस हमारा ऑलरेडी है, तो ये माइनस और ये वाला माइनस, क्योंकि साइन माइनस थीटा बराबर क्या होता है, sine minus theta is equal to minus sine theta, ठीक है, माइनस, और यहाँ पे माइनस पहले से ही है, ये देखो, तो ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस में, और ये आ जाएगा पाई बाई थ्री। तो पाई बाई थ्री होता है हमारा, pi by three equal to होता है one eighty degree by three, यानी इसको तीन से डिवाइड करेंगे तो यह सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। तो साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू का जो आंसर आएगा वो आ जाएगा under root three by two. तो ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। बाकी इस एक्सरसाइज के जो बाकी के क्वेश्चन है वो आप खुद सॉर्ट आउट कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट होगा तो आप मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा टेलीग्राम का, Telegram Group का लिंक है, वहाँ पर जाके आप मेरे से पूछ सकते हैं जो भी क्वेश्चन में आपको डाउट है, ठीक है। बाकी इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो भी आपको मेरे Telegram Group में मिल जाएगी। Thanks for watching.